नमस्कार दर्शकों, वास्तुशास्त्र बहुत ही प्राचीन शास्त्र है। पुरानी सभ्यताओं और मंदिरों, भवनों में भी इसका उपयोग देखने को मिलता है। पुराने समय के भवन और मंदिरों में भी वास्तुकला का अद्भुत नमूना देखने को मिलता है। वास्तु में हर दिशा और निर्माण को लेकर नियम बताए गए हैं। कभी कभी वास्तु को अनदेखा करने के कारण हमें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इसलिए वास्तु को ध्यान में रखना आवश्यक होता है। वास्तु में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनको करने से आप अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। तो जानते हैं वास्तु के आसान उपाय। घर में प्रतिदिन ईश्वर की पूजा पाठ करके धूप दीप दिखाना चाहिए। इससे घर का वातावरण सकारात्मक रहता है। पूजा करते समय मुख हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। संध्या के समय घर के प्रत्येक कोने में रोशनी अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि अंधेरे को नकारात्मकता और बुरी शक्तियों का कारक माना जाता है। घर में टूटी और ख़राब चीज़ों को नहीं रखना चाहिए। खराब रुकी हुई घड़ी को तुरंत सही करवाना चाहिए या हटाकर नई घड़ी लगा देनी चाहिए, क्योंकि घड़ी समय की सूचक है, इसलिए रुकी हुई घड़ी को सही नहीं माना जाता। घर में सकारात्मकता लाने के लिए मुख्य दरवाजे को दोनों ओर स्वास्तिक और शुभ लाभ का चिन्ह बनाना चाहिए। स्वास्तिक का चिन्ह बहुत शुभ माना जाता है। इसे द्वार पर बनाने से घर में शुभता बनी रहती है। घर में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा वास्तु दोष के प्रभाव से बचाता है। प्रतिदिन सुबह शाम तुलसी में जल देने और घी का दीपक जलाने से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। घर में भोजन बनाते समय सबसे पहले थोड़ा सा भोजन वास्तु देवता के लिए निकालना चाहिए। इसके बाद घर के सभी सदस्यों को भोजन करवाना चाहिए। इससे वास्तु देवता का आशीर्वाद मिलता है। निकाला गया भोजन बाद में गाय को खिला देना चाहिए। तो दर्शकों, ये वास्तु के कुछ ऐसे नियम हैं जिनको अगर आप अपने जीवन में आजमाते हैं तो यकीन मानिए कि आपको अपने जीवन में आशातीत सफलता मिलेगी। तो दर्शकों, अब हमें दीजिए इजाज़त और हमारे चैनल को, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। NEXT9 spiritual से रजत की रिपोर्ट।